गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। आज 22 मई 2020 और आज हम पढ़ेंगे पूर्ण वर्ग बनाकर द्विघात समीकरण को हल करना। पूर्ण पूर्ण वर्ग का मतलब आप समझते हैं, जैसे कि A square plus B square plus two A B, A square plus B square plus two A B किसका पूर्ण वर्ग है? इसको लिखते हैं हम ए प्लस बी का होल स्क्वायर लिखते हैं, है ना। तो इसका मतलब A square plus B square plus two A B जो है ए प्लस बी का पूर्ण वर्ग है, परफेक्ट स्क्वायर है। या जैसे हम कहें कि सोलह किसका स्क्वायर है, सोलह जो है चार का स्क्वायर है। इसका मतलब सोलह जो है परफेक्ट स्क्वायर है, पूर्ण वर्ग है किसका, चार का। तो इसी तरह से हम पूर्ण वर्ग बनाने की विधि द्वारा द्विघात समीकरण को हल करना सीखेंगे। तो जैसे इसको एक प्रश्न के आधार पर हम हल करना सीखते हैं। प्रश्न है, इम्पोर्टेंट भी है, बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। पूर्ण वर्ग बनाने की विधि से समीकरण five x square minus six x minus two, five x square minus six x minus two के मूल ज्ञात कीजिए। मूल ज्ञात करने हैं तो आप देख रहे हैं ये सम, द्विघात समीकरण लिखा हमने five x square minus six x minus two is equal to zero. तो हमेशा याद रखो इसका पहला स्टेप है कि एक्स स्क्वायर के गुणांक को आप एक बना दो। यहाँ पर एक्स स्क्वायर का गुणांक पाँच है तो ये एक्स स्क्वायर के गुणांक को एक बना दो। तो एक्स स्क्वायर के गुणांक को एक बनाने के लिए यहाँ पर इस पाँच से ही हमको भाग देना पड़ेगा। एक्स स्क्वायर का गुणांक पाँच है, यहाँ पर इसको एक बनाना है तो यहाँ पर पाँच से हमें पूरे समीकरण को भाग देना पड़ेगा। तो पाँच से समीकरण के दोनों पक्षों में भाग देने पर, तो देखो पाँच से यहाँ पर भाग दिया तो पाँच से पाँच कट गया एक्स स्क्वायर, माने एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या बन गया एक। और इसमें भी पाँच से भाग दिया तो ये हो गया ऋण छः बटे पाँच एक्स। और दो में पाँच से भाग दिया तो यहाँ पर ये ऋण दो बटे पाँच बराबर जीरो, जीरो में पाँच से भाग देंगे तो जीरो हो जाएगा। अब हम एक मिनट। अब हम जो है इसको यहाँ पर तक क्लियर हो गया होगा कि जब भी आपको पूर्ण वर्ग बनाने की विधि से द्विघात समीकरण हल करने हो तो सबसे पहला स्टेप एक्स स्क्वायर का गुणांक एक बनाओ, माने एक्स स्क्वायर के साथ एक का गुणा रखो। तो एक्स स्क्वायर के साथ जो गुणांक है अभी उसी से पूरे समीकरण में भाग दे दो। तो अभी एक्स स्क्वायर के साथ पाँच है, पाँच का गुणा है तो पाँच से पूरे समीकरण में भाग दे दो। तो इस तरह से ये समीकरण बन गया एक्स स्क्वायर माइनस छः बटे पाँच इंटू एक्स माइनस दो बटे पाँच is equal to zero. अब दूसरा स्टेप आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि पूर्ण वर्ग बनाने के लिए जोड़ना होगा। तो देखो इसमें पूर्ण वर्ग बनाने के लिए हमें जोड़ना होगा क्या, एक्स का गुणांक बटे दो का होल स्क्वायर। ये याद रखना है, एक्स का गुणांक बटे दो सारे का वर्ग। तो यहाँ देखिए x का गुणांक क्या है, x के साथ किसका गुणा है, ऋण छः बटे पाँच का गुणा है। तो x का गुणांक हो गया ऋण छः बटे पाँच। ये देख लीजिए ऋण छः बटे पाँच हमने लिख लिया और बटे दो भी है तो पाँच के साथ गुणा दो आ जाएगा। तो दो से ये छः कट गया, दो तीन छः, तो अंदर रह गया हमारे पास ऋण तीन बटे पाँच का होल स्क्वायर। और ऋण का स्क्वायर करेंगे तो प्लस हो जाएगा, तीन का स्क्वायर हो गया नौ बटे पाँच का स्क्वायर हो गया पच्चीस। तो नौ बटे पच्चीस हम इस द्विघात समीकरण में जोड़ भी देंगे और इतना जोड़ेंगे तो इतना ही हम घटा भी देंगे ताकि समीकरण के मान में कोई अंतर ना आए। तो देखिए हमने ये एक्स स्क्वायर ऋण छः बटे पाँच एक्स इसमें नौ बटे पच्चीस जोड़ दिया और इतना ही घटा भी दिया ताकि मान में कोई अंतर ना आए। ऋण नौ बटे पच्चीस ऋण दो बटे पाँच बराबर जीरो। तो जितना जोड़ेंगे हम उतना ही घटा भी देंगे ताकि समीकरण का मान न बदले। अब देखिए ये एक्स स्क्वायर ऋण छः बटे पाँच इंटू एक्स धन नौ बटे पच्चीस किसका होल स्क्वायर हो गया, ये देखो एक्स तो एक्स स्क्वायर तो एक्स का स्क्वायर है माइनस ये नौ बटे पच्चीस किसका स्क्वायर है, ये माइनस तीन बटे पाँच का स्क्वायर है या तीन बटे पाँच का स्क्वायर है। तो हमने ये लिख लिया है। देखो तो चूंकि बीच वाला टर्म जो है माइनस है, ये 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 A square minus two A B plus B square, ये किसका होल स्क्वायर हो जाता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर।
इसका होल स्क्वायर हो जाता है। तो ये देखो, चूँकि बीच वाला टर्म माइनस है, ये सिक्स अपॉन फाइव एक्स तो यहाँ पर ये x minus three upon five का होल स्क्वायर हो जाएगा, ये यहाँ से और यहाँ तक। और देखिए, इसमें और इसमें हमने माइनस कॉमन ले लिया और साथ में हल भी कर रहे हैं हम, पच्चीस और पाँच का लॉस आ गया पच्चीस। पच्चीस का भाग पच्चीस में दिया, पच्चीस ही कम पच्चीस, एक बार गया, एक से उसी के अंश को गुणा कर दिया, नौ ही कम नौ। और देखो माइनस कॉमन लिया हमने तो अंदर ये दोनों प्लस हो जाएँगे। तो प्लस पाँच पंजे पच्चीस, पाँच बार गया और पाँच दूनी दस। तो ये आ गया x minus three upon five का होल स्क्वायर माइनस दस और नौ उन्नीस बटे पच्चीस is equal to zero. अब देखो इसको a square a square minus b square के रूप में लिखेंगे। तो हम जानते हैं a square minus b square की फॉर्म में लिखेंगे इसको। तो देखो ये ए ए स्क्वायर पूरा कौन हो गया? X minus three upon five का होल स्क्वायर है तो ये ए हो गया। और माइनस बी स्क्वायर, इसको बी स्क्वायर की फॉर्म में लिखना है तो इसको उन्नीस को लिख लिया हमने रूट उन्नीस और पच्चीस का वर्गमूल हो गया पाँच। तो अंडर रूट उन्नीस बटे पाँच का होल स्क्वायर लिख सकते हैं हम इसको। तो देखिए a square minus b square is equal to zero. तो ए की जगह में कौन है? X minus three upon five है और बी की जगह में रूट नाइनटीन रूट उन्नीस बटे पाँच है। तो अब a square minus b square बराबर आप जानते हैं a minus b into a plus b. ये फॉर्मूला हम बार बार पढ़ते हैं कि ए माइनस बी को अगर ए प्लस बी से गुणा किया जाए तो a square minus b square के बराबर आता है, अर्थात a square minus b square is equal to a plus b गुणा ए माइनस बी। तो इसी फॉर्मूले से हमने ये लगा लिया कि ये x minus तीन बटे पाँच minus root nineteen upon five into एक बार माइनस कर दिया इसको, एक बार प्लस कर दिया, एक्स ऋण तीन बटे पाँच प्लस अंडर रूट उन्नीस बटे पाँच is equal to zero.
अब या तो इसका मान ज़ीरो होगा या फिर इसका मान ज़ीरो होगा। तो यदि x minus तीन बटे पाँच ऋण उन्नीस बटे पाँच वर्गमूल उन्नीस बटे पाँच बराबर ज़ीरो तो यहाँ से x का मान ये ऋण तीन बटे पाँच ऋण वर्गमूल उन्नीस बटे पाँच को बराबर से उधर ले जाएँगे तो चिन्ह बदल जाएँगे दोनों के। तो x बराबर आ जाएगा तीन बटे पाँच धन वर्गमूल उन्नीस बटे पाँच। दोनों के हर समान है तो अंश जुड़ जाएँगे। तो ये लिख लिया हमने x is equal to तीन धन वर्गमूल उन्नीस सारे का बट्टा पाँच। ये पहला मूल आ गया। अब दूसरे मूल के लिए यदि ये वाला ज़ीरो कर दें हम तो यदि x minus three upon five plus root under root उन्नीस अपॉन बटे पाँच बराबर ज़ीरो हो जाए तो x बराबर इसको बराबर के इधर ले आएँगे तो चिन्ह बदल जाएँगे तो ये हो जाएगा तीन बटे पाँच ऋण वर्गमूल उन्नीस बटे पाँच। तो this implies x बराबर हर समान है तो अंश घट जाएँगे तीन ऋण वर्गमूल उन्नीस बटे पाँच। तो पूर्ण वर्ग बना कर के समीकरण के मूल आ गए हैं तीन धन वर्गमूल उन्नीस बटे पाँच व तीन ऋण वर्गमूल उन्नीस बटे पाँच। ये पूर्ण वर्ग बनाने की विधि से किसी द्विघात समीकरण के मूल ज्ञात करने की विधि है। फिर जैसे प्रश्न नंबर दो महत्वपूर्ण भी है, पूर्ण वर्ग बनाने की विधि से four x square plus three x plus five is equal to zero के मूल ज्ञात कीजिए। मूल माने हल, हल भी लिख सकते हैं हम इसको, हल ज्ञात कीजिए या मूल ज्ञात कीजिए। तो ये द्विघात समीकरण दिया हुआ है four x square plus three x plus five is equal to zero. अभी हमने देखा कि एक्स स्क्वायर का गुणांक एक बनाना है, माने इस चार को हटाना है हमें। तो इस चार को हटाने के लिए पूरे समीकरण को हम चार से भाग दे देंगे। तो समीकरण को चार से भाग देने पर ये पहला स्टेप हो जाएगा इसका, चार से चार कट जाएगा, इसको भाग देंगे तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर रह गया, एक्स स्क्वायर धन इसमें चार का भाग देंगे तो तीन बटे चार एक्स हो गया, धन पाँच में चार का भाग देंगे तो पाँच बटे चार लिखेंगे उसको बराबर ज़ीरो। अब दूसरे स्टेप में आएँगे हम कि पूर्ण वर्ग बनाने के लिए जोड़ना होगा। कितना जोड़ते हैं? X का गुणांक बटे दो का होल स्क्वायर, x का गुणांक बटे दो का होल स्क्वायर, इतना जोड़ेंगे। तो x का गुणांक क्या है यहाँ पे? तीन बटे चार। तो x के गुणांक को लिखेंगे तीन बटे चार, और चूंकि बटे दो है तो गुणा दो भी इसके साथ आ जाएगा, तो तीन बटे चार गुणा दो का होल स्क्वायर बराबर तीन बटे चार दूनी आठ, तीन बटे आठ का होल स्क्वायर या बराबर तीन का स्क्वायर हो गया नौ और आठ का स्क्वायर हो गया चौंसठ। तो नौ बटे चौंसठ हम इसमें जोड़ेंगे इस समीकरण में, और जितना जोड़ेंगे उतना ही घटा भी देंगे ताकि समीकरण के मान में कोई अंतर ना आए। तो अब हम नौ बटे चौंसठ इसमें जोड़ेंगे तो ये लिख लिया हमने, देखो x square plus three upon four x plus कर लिया, जोड़ दिया हमने नौ बटे चौंसठ, नौ बटे चौंसठ जोड़ा तो नौ बटे चौंसठ घटा भी दिया, ऋण नौ बटे चौंसठ, और ये धन पाँच बटे चार ये है, धन पाँच बटे चार बराबर ज़ीरो। अब देखो ये जो ब्रैकेट के अंदर लिखा है मैंने एक्स स्क्वायर धन तीन बटे चार एक्स धन नौ बटे चौंसठ, ये किसके बराबर हो गया? ये देखो नौ बटे चौंसठ माने तीन बटे आठ का होल स्क्वायर है ये। तो इसको लिखेंगे हम एक्स धन तीन बटे आठ का होल स्क्वायर, यहाँ हमने माइनस कॉमन ले लिया और इसको ब्रैकेट के अंदर लिख लिया, तो माइनस कॉमन लेने पर अंदर के चिन्ह बदल जाएँगे। तो यहाँ हमने और हरों का लॉस ले लिया, चार चौ चार चौसठ और चार का लॉस आ गया चौसठ, तो ये आ गया, तो अंदर चिन्ह भी बदल गई, ये हो गया नौ ऋण अस्सी बटे चौसठ बराबर ज़ीरो। तो ये x धन तीन बटे आठ का होल स्क्वायर ऋण, अब ये नौ ऋण अस्सी हो गया ऋण इकहत्तर बटे चौसठ बराबर ज़ीरो। अब ऋण ऋण का धन हो गया यहाँ पे, तो x धन तीन बटे आठ का होल स्क्वायर धन इकहत्तर बटे चौसठ बराबर ज़ीरो। तो देखिए यहाँ पर ये x a square minus b square की फॉर्म में नज़र नहीं आ रहा है, ये a square minus b square के रूप में नहीं है, तो इसका मतलब इस समीकरण के मूल वास्तविक नहीं होंगे। इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं, ये धन इकहत्तर बटे चौंसठ को बराबर से उधर ले जाएँगे, तो x धन तीन बटे आठ बराबर ऋण इकहत्तर बटे चौंसठ, तो ऋण इकहत्तर बटे चौंसठ जो है ज़ीरो से छोटा है। जितनी भी ऋणात्मक संख्याएँ होंगी वो सारी ज़ीरो से छोटी मानी जाती हैं, जो ज़ीरो से छोटी होती हैं। तो ज़ीरो से छोटी होती हैं कौन? सारे ऋणात्मक संख्याएँ। तो ऋण इकहत्तर बटे चौंसठ जो है ज़ीरो से छोटा है, लेस देन ज़ीरो। और हम जानते हैं कि x के वास्तविक मान के लिए x धन तीन बटे आठ ऋणात्मक नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता है? क्योंकि अगर यहाँ से हम स्क्वायर हटाएँ इसका तो इस पर अंडर रूट लग जाएगा, ऋण इकहत्तर बटे चौसठ का अंडर रूट।
और हम ये जानते हैं कि ऋणात्मक संख्या का वर्गमूल निकाल ज्ञात करना असंभव है, अर्थात ऋणात्मक संख्या का संख्या किसी का वर्ग नहीं होती है। तो इसका मतलब ऋण इकहत्तर बटे चौसठ का अंडर रूट निकालना यहाँ पर असंभव है। तो x plus three upon eight का होल स्क्वायर जो है ऋण नेगेटिव नहीं हो सकता है, ऋणात्मक नहीं हो सकता है। और जब ये ऋणात्मक नहीं हो सकता है इसलिए x का कोई वास्तविक मान दिए हुए समीकरण को संतुष्ट नहीं कर सकता है, तो x का कोई वास्तविक मान नहीं होगा। और जब x का वास्तविक मान नहीं होगा तो इसका मतलब दिए हुए समीकरण का कोई वास्तविक मूल नहीं है। तो इस दिए हुए समीकरण का कोई वास्तविक मूल नहीं है जिनको कि हम ज्ञात कर सकें। तो इसका मतलब इस दिए हुए समीकरण के मूल ज्ञात करना असंभव है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन, इसको इस तरह से भी समझ सकते हैं हम। अब देखिए आगे, द्विघात समीकरण को के मूल ज्ञात करने के लिए द्विघाती सूत्र, क्वाड्रेटिक फॉर्मूला, द्विघाती सूत्र निकालेंगे हम। तो हम ये जानते हैं, देखिए द्विघात समीकरण a x square plus b x plus c is equal to zero, जहां a is not equal to zero, a zero के बराबर नहीं है। अब इसको पूर्ण वर्ग बनाने की विधि से हल करते हैं तो एक्स स्क्वायर के गुणांक को एक बनाना है तो समीकरण को ए से भाग दे दो, ए हटाएंगे तो ए यहाँ पर एक्स स्क्वायर धन b upon a into x plus c upon a is equal to zero. अब पूर्ण वर्ग बनाने के लिए जोड़ना होगा हमको x का गुणांक बट दो का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर x का गुणांक है b upon ए, तो b upon ए आ गया और ये अपॉन टू में है तो टू ए हो गया का whole square is equal to b square हो गया और अपॉन टू ए का होल स्क्वायर हो गया फोर ए स्क्वायर। तो b upon two ए का होल स्क्वायर हम जोड़ेंगे भी और घटाएंगे भी। तो ये लिखेंगे हम x square plus b upon a into x plus b upon two a का होल स्क्वायर हमने जोड़ दिया, तो ये माइनस बी कर दिया, minus b upon two a का होल स्क्वायर। तो इसको लिख लिया हमने, ये c upon a minus b upon two a का whole square is equal to zero. अब ये यहाँ पर तक ये हो गया x plus b upon two a का whole square, x plus b upon two a का होल स्क्वायर हो गया, प्लस यह c upon a minus b b upon two a का होल स्क्वायर हो गया, b square minus four a square, b square upon four a square is equal to zero.
तो x plus b upon a plus इन दोनों को जोड़ेंगे, माइनस करेंगे तो ये इन हरों का लॉस आ गया फोर ए स्क्वायर, ए का भाग इसमें दिया फोर ए बार गया, फोर ए से अंश को गुणा कर लेंगे, फोर ए सी आ गया माइनस फोर ए स्क्वायर का भाग फोर ए स्क्वायर में एक बार गया, एक से उसी के अंश को गुणा कर लेंगे, माने minus b square upon four a square is equal to zero. अब इसको हमने लिख लिया x plus b upon two a का होल स्क्वायर प्लस, इसको पहले लिख लो चाहो तो minus b square plus four a c plus four a c upon four a square is equal to zero. हमने इसमें माइनस कॉमन ले लिया तो x plus b upon two a minus common ले लिया इसमें, तो अंदर सारे चिन्ह बदल जाएंगे। ये हो गया, ये माइनस बी स्क्वायर प्लस हो गया यहाँ पे, तो बी स्क्वायर और इस ये माइनस हो, ये प्लस वाला माइनस हो गया, minus four a c upon four a square is equal to zero. अब इसको जो है बराबर के इधर ले जाएंगे तो ये माइनस वाला बराबर के इधर ले जाने पे प्लस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा x plus b upon two a का whole square is equal to b square minus four a c upon four a square. तो यहाँ से इसका होल स्क्वायर हटाएंगे तो दूसरे पक्ष में अंडर रूट लग जाएगा और अंडर रूट के साथ प्लस माइनस भी लगेगा क्योंकि उसके दो मूल निकलेंगे। X plus b upon two a is equal to plus minus under root of b square minus four a c upon four a square. तो ये अब plus b upon two a को बराबर सीधा ले जाएंगे तो एक्स is equal to ये इधर आके माइनस हो गया, minus b upon two a plus minus under root of b square minus four a c upon two a. तो ये हो गया एक्स is equal to, अब हरों का लॉस आ गया टू ए, तो यहाँ पर हो गया minus b plus minus under root of b square minus four a c upon two a. तो एक्स के दो मूल ज्ञात प्राप्त हो गए हमको यहाँ पे, एक, एक बार हम यहाँ पर प्लस ले लेंगे, एक बार माइनस ले लेंगे। तो पहला मूल हो गया minus b plus under root of b square minus four a c upon two a, और दूसरा मूल हो गया x is equal to minus b minus b under root of b square minus four a c upon two a whole upon two a. ये तो इस तरह से ये जो x is equal to, ये जो फॉर्मूला आया हमारे पास x is equal to minus b plus minus under root of b square minus four a c upon two a. इसको द्विघाती सूत्र कहते हैं, क्वाड्रेटिक फॉर्मूला कहते हैं। तो द्विघात समीकरण को हल करने के लिए हम द्विघाती सूत्र का प्रयोग भी कर सकते हैं, ये याद रखना है आपने। इसको श्रीधराचार्य सूत्र भी कहते हैं। द्विघाती सूत्र का दूसरा नाम है श्रीधराचार्य सूत्र। श्रीधराचार्य श्रीधराचार्य सूत्र भी कहते हैं इसको। तो ये याद रखना है आपको, x is equal to minus b plus minus under root of b square minus four a c upon whole upon two a, सारे के बट्टे में टू ए है, ये ध्यान रखें। अब ये जो b square minus four a c आया है यहाँ, इस b square minus four a c को द्विघात समीकरण का विविक्तिकर या डिस्क्रिमिनेंट, अंग्रेजी में डिस्क्रिमिनेंट कहते हैं। ये b square minus four a c को द्विघात समीकरण का विविक्तिकर याद रखेंगे, विविक्तिकर कहते हैं। और सामान्यतः b square minus four a c को कैपिटल डी से भी व्यक्त करते हैं। ये b square minus four a c को सामान्यतः हम कैपिटल डी से भी व्यक्त करते हैं, कैपिटल डी फॉर डिस्क्रिमिनेंट। इसलिए अगर आप ना भी इसको कैपिटल डी से व्यक्त करें, डायरेक्ट याद रखें b square minus four a c तो अच्छी बात है। तो b square minus four a c को द्विघात समीकरण का विविक्तिकर कहते हैं। अब किसी द्विघात समीकरण माना a x square plus b x plus c equal to zero है, इसके मूलों के लक्षण जो हैं इसी विविक्तिकर पर निर्भर करते हैं, b square minus four a c पर निर्भर करते हैं। इसके मूलों की जो प्रकृति है या मूलों के जो लक्षण हैं वो b square minus four a c पर निर्भर करते हैं। कैसे निर्भर करते हैं कि यदि b square minus four a c बड़ा है या बराबर है जीरो के, तो तभी समीकरण के मूल वास्तविक होते हैं। कि यदि b square minus four a c greater than और इक्वल टू जीरो, तो समीकरण के मूल वास्तविक होते हैं। इसमें अलग अलग तरह से हम ये देख सकते हैं, मतलब b square minus four a c का मान एक तो बड़ा होना चाहिए जीरो से, मतलब पॉजिटिव होना चाहिए, धनात्मक होना चाहिए, और b square minus four a c का मान या तो जीरो के बराबर हो, तब भी समीकरण के मूल वास्तविक होते हैं। अर्थात यदि b square minus four a c बड़ा है जीरो से, बड़ा है जीरो से माने उसका मान धनात्मक आना चाहिए, पॉजिटिव आना चाहिए, तो समीकरण के मूल वास्तविक और भिन्न भिन्न होते हैं। नंबर दो, यदि b square minus four a c बराबर है ज़ीरो के, ज़ीरो के बराबर हो जाए यदि इसका मान, तो समीकरण के मूल वास्तविक तो होंगे, लेकिन साथ में समान भी होते हैं, बराबर भी होते हैं। और नंबर तीन, यदि b square minus four a c छोटा है ज़ीरो से, less than zero, less than zero माने नेगेटिव, ऋणात्मक मान, तो समीकरण के मूल वास्तविक नहीं होते हैं। यदि b square minus four a c का मान ऋणात्मक आता है, अर्थात ज़ीरो से छोटा आता है, तो समीकरण के मूल वास्तविक नहीं होते हैं। और वास्तविक नहीं होते हैं तो कैसे होंगे? वो काल्पनिक होंगे, उनकी हम कल्पना कर सकते हैं। इस तरह से आपको ये द्विघाती सूत्र का प्रयोग करना, निकालना मैंने आपको बताया। द्विघाती सूत्र आप याद करेंगे, इसका विविक्तिकर याद करेंगे, इसके समीकरण के द्विघात समीकरण के मूलों के लक्षण भी आप याद करेंगे। आज के लिए इतना, धन्यवाद।